आस्था चेनल के सभी श्रोता भाई बहन को दिपोस्तों की दिपावली की पावन बहुत बहुत बढ़ाईयां आप सभी के घर में मातलच्मी सदा विराजमान रहें आपका जीवन सदा सार्थक रहें वैभव धन दोलत संपदा सत्ता और भगवान की भक्ति आपके जीवन में हमेशा बनी रहें पांच दिवस्ती पूजन आप नित्य धंतेरस से चोकी लगाकर लीब कर पोच कर ठाली रखकर उसमें जो चांदिक का सिक्का और यापना सिक्के का जो पूजन कर रहे हैं वहां निरन पर पांच दिवस्त अके का करना और उसका इस समरण भगवान की अविरल भक्ति को अगवान की अविरल लक्ति को प्राप्त करने का जो साधन था कि अधिवाली का भर्व है घर में जब शाम के समय आप लच्मी का पूजन कर रहे हो भगवान शंकर का अनुमोदन कर रहे हो भगमाता लच्मी को अपने घर में प्रविश करा रहे हो तो नमस्षिवाय पंचाक्षर मंतर का इस्वन करिए शिरी शिवाय नमस्तु भ्यम का इस्वन करिए शिरी गनेजी महराज का इस्वन करिए और तब लच्मी की पूजन करने बेटिये और माता लच्मी का पूजन करते समय आपके मन में ये भाव प्रवल आना चाहिए कि मां हमने जो पुर्व में गल्ती करी हमने जो पुरानी गल्ती करी हो हो सकता है कि हम आपका सम्मान नहीं कर पाए हो हो सकता है आप हमारे दर्वाजे पर आई हो हम आपका आदर नहीं कर पाए हो पर मां आच्छ हमां मांगते हैं एसी कृपा इसलिए आपको पहले भी शुपुराण में कहा पंचाक्षर मंत्र नमः शिवाय बोल लेने से सारे दोश सारी गलतियां छमा हो जाती है अगर भगवान भूत अदिपती भगवान शंकर का इस्मिन करकर अगर आप पूजन में बेट रहे हैं लचमी पूजन कर रहे हैं तो यह पक्का है अगर हमसे कुछ तुटी हो भी गई तो भगवान भोले ना तुसको चमा कर दे और माता से निवेदन करना है लचमी या है वेवह लचमी है माताश्त लचमी है मा संतान लचमी दान लचमी वेवह लचमी प्रतिष्ठा लचमी यश्च लचमी किरती लचमी आरोकी लचमी संतान लचमी है मा ऐसी करपा करिए आप हमारे घर से रुष्ट हो करना जाईएग ये घर, ये परिवार, ये सब आपका, सब आपका, ये किसी दूसरे का नहीं, माँ, पूजन करते समय माता लच्च में से जरूर का है माँ, चार साल हो गए, दो साल हो गए, ये दो वर्ष, ये वर्ष, जो बेकार निकल गए है, माँ, हो सकता है, आप हमसे रिष्टो हो गई हो पर आच्छमा मानकर अपने घर में, आप प्रविश करिए माँ, आईए हमारे घर में, आप पधारिये, मारा जी, दीप एक बेलपत्री के नीचे एक आउले के नीचे एक पीपल के नीचे लगाने जाती है महाराज आज नाराएंड ने करपा कर दो और क्या करपा करी कि आज सरस्वती पारवती और लच्छ में तीनों इन प्रक्षों के नीचे जाकर विराजमान हो गए पारवती महिया तो पहले से ही पहले पत्री के नीचे है स्वयम सरस्वती महिया लच्छ महिया आवले और पीपल के नीचे विराजमान हो गए अब आज तीनों दिवियों में बात हो रही है आज तीनों दिवियों में चर्चा हो रही है कि यदि आज अगर कोई दीप लगाने आया और पहला दीप जिसका लगेगा तो ये पक्का है कि मैं लच्छ मी उसके घर में परविश करूँ सरसती जी बोली जो पहले बाद दीप लगाने के लिए परतम में आएगा में उससे अपनी सहली बना लोग उसको अपनी मित्र बना लोग अर्वती जी बोली जो परतम दीप लगाने आएगा पारवती जी कहती है मैं भगवान शिव से कहकर उनका कल्यान करवात देखिए सुख दुख तो जीवन में चलता रहता है आज सुख है कल दुख है फिर दुख है फिर सुख है ये जीवन में चलता रहता है भगवान ने दिया हो सकता है पूर्म में आपके पास में खूद धन होगा वेबा होगा सत्ता होगी फैक्ट्रीन तीन दिन से आप पाठा लगा कर पूजन कर रहे हो आज भी दीपा बली का पूजन भी आपको ऐसे ही करना है जितना पूजन आप हर साल करते हो आपके घर में ब्रहामन देवता आकर जिस तरह से पूजण करते हो उसी तरह से आपको पूरा की पूरा वैशा की वैशा ही क्रम लगाना है पर जो पूजण आपने धनते रस्पे करी परुप्च उदस पर करी वही थाली आज फिर पहुचकर पाटे पर लाल बस्तर विचा कर चवरंग पर जालबस्तर विछाकर उस ठाली को रखना जिता जैसे आपकी यहां के ब्रह्मन पूजन बताते हो वैसी पूजन करो अगर अगर ब्रह्मन आपके नहीं आते पूजन करा है आप स्वयम करते हो तो ज्येसा करते आयों याद रखना कि घीका दिया और तेलका दिया यथा इतना जरूर आप फ़राते भूज टरखना कि धीका दिया ओर तेल का दिया ये दोनों दीप दिपा वली के दिन रातरी को अखंड जलना चाहिए एक रातरी अखंड जलना घीका दीब जहां लच्वी जी रखी है आपने जिन कल्दार की पुजन करी है उनके सीधे हाथ पर और त्यल का दीब पुल्टेल हाथ पर रखाना जो लच्वी जी के आपके नहीं, वही रोली, मौली, चंदन, अभी, गुलाल, महंदी, पीले अक्षत, चावल, सुन्दर सुन्दर, पुष्प, इत्र, सुन्दर माला, कमल के भूल, कमल गट्टे, पांच या साथ, अमर बिल के तुकडे, साथ या पांच, हल्दी की काठ, पांच या साथ, भरे मूं, धने में, जो खड़ा धना होता है, उस धने के साथ में थोड़ा सा गुड़, गुड़ की बट्टी, ये भी, एक कटोरी में भर कर रखना चाहिए, क्यों रखा जाता है, गुड़ और धने को क्यों रखा जाता है लच्वी पूज में, इसलिए रखते हैं क्योंकि हमारे घर में नित प्रती, जब भी भी योग लगे, शुब कारे, हमारे बच्चों का मंगल विवाह, हमारी बेटियों के, हमारी बहुँओं के, संतान की व्रद्धी, बंच व्रद्धी, ये सब होती रहे, मंगल कारे होते रहे, महराजी, सारी पूजन वैसी की वेसे ही कर रहा है, जैसे पूर्व में करी है, सुन्दर माता के सम्मुक में मीठे का भोग लगाते हुए, जो आपके एक पाना लिकर आए होगे, एक सुन्दर कागज पर लच्मी सरसुती गणेजी का जो चित्र हो, वो पूजन वाली जगा हाँ पर रख कर पूजन प्रेम से करें, और साथ में अपने कुल देवता, अपने कुल देवी, अपने पूरवजो का भी स्मर्ण के. घर में जहां पर आपके ठाकुर जी बेटे हैं आपके लाला विराजमान है विश्वनार जी विराजमान है सुन्दर भाव से महांकाल बाबा विराजमान है उनका भी समर्ण करें करें उनका उप्त का सुन्दर कलश की स्थापना करते हुए श्रिफल रखते हुए जैसा जैसा आप this पहले से नहीं रखती आए और पना सी म私 पूझी नदी पूझन बूझन का बेटके और पूरमैं करते हैं कि साथ साइस्सों नहीं जएसा बताया आपके दर पूझद करना तर्य सौन लीमें एक ही ज़ Nós प्रभात पूझन अपकरतेग्तर हुए किए उस्कए का पूझन जरूर्ठortsIt महराज गी का दीप देल का दीप लगाकर और भी जो साथ में आप मट्टी के जो दिये रहते हैं आप जितने लगाते हो ग्यारा एकिस जोविस जितने भी आप लगाते हैं उतने दिये लगाएं गी के देल के जैसे आप लगाते आए हो वैसा ही क्रम करें माता का पूजन करें, इस्मर्ण करें, माता को नमन करें, आप सभी को दीपावली के पावन पर्व की, बहुत बहुत बदाई, आज जी को सब है, अपने घर में, आओ भक्ती और आनंद के साथ मता लच्मी का पूजन करें